हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव testbook supercoaching पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहां पर करने जा रहे हैं एक बार फिर से SSC CPO के जीके पे वार। जैसे कि दोस्तों आपको पता है कि सीपीओ का यहां पर दोस्तों एडमिट कार्ड आ चुका है और दोस्तों 9 तारीख से जो है आपके एग्जाम्स होने वाले हैं। तो क्यों ना एक बार यहाँ पर दोस्तों सारे मिक्स क्वेश्चन का आज रिवीजन किया जाए। फिर उसके बाद दोस्तों हम लोग डेली क्या करेंगे ना, एक एक सब्जेक्ट को कवर करेंगे, history को, पॉलिटी को, ज्योग्राफी को, स्टैटिक जीके को, जिससे दोस्तों एग्जाम आते आते सारा एक बार कोर्स रिवीजन हो जाए। तो आज हम करेंगे मिक्स क्वेश्चन। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करने से पहले सभी को यहां पर भर भर के गुड इवनिंग और एक बार फटाफट से दोस्तों शेयर कर देंगे जिससे सभी लोग यहां पर जुड़ सकें। ठीक है, तो यहां पर yes good evening Kajal, Ranju, सभी को दोस्तों गुड इवनिंग। तो चलिए बढ़ेंगे आगे की तरफ, बढ़ेंगे मोटिवेशनल कोट की तरफ। मोटिवेशनल कोट है, हार तो वो सबक है जो आपको बेहतर होने का मौका देगी। बिल्कुल सही बात है दोस्तों, यहाँ पे निराश नहीं होना है कि अगर हम एक बार हार गए इसका मतलब ये थोड़ी है कि बार बार हारना ही है। हमें उस हार से सीखना है और दोस्तों फाइट करना है। कि देखिए फाइट करना अगर रुक जाएगा तो दोस्तों यहाँ पर हमारा जो सपने हैं वो साकार नहीं हो पाएंगे। इसलिए हमें अपने सपनों के लिए लड़ना होगा, खुद से लड़ना होगा और खुद के लिए लड़ना होगा। इसी मोटिवेशनल कोट के साथ हम आगे बढ़ेंगे और फटाफट से दोस्तों सभी लोग यस टाइप करेंगे अगर मेरी स्क्रीन और वॉइस आपके लिए क्लियर है। फिर बढ़ते हैं पहले प्रश्न के साथ। तो फटाफट से सभी लोग शेयर कर देंगे। और भाई साहब कुछ पूछ रहे हैं, are you ready? तो जल्दी से बताइए यस यस यस। तो बढ़ते हैं पहले प्रश्न के साथ और पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह रहा। Lactometer is used to determine. दोस्तों लैक्टोमीटर का उपयोग निर्धारित करने के लिए कौन सा उपयोग किया जाता है? Hydrogen in water, purity of petrol, purity of milk या फिर प्योरिटी ऑफ वाटर। किसका इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों? यहाँ पे वानी सी के साथ, काजल सी के साथ, शिखा सी के साथ, बहुत बढ़िया दोस्तों। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा प्योरिटी ऑफ मिल्क के लिए। देखिए दोस्तों लैक्टोमीटर हो गया, उसी तरीके से दोस्तों क्या होता है हाइड्रोमीटर। हाइड्रोमीटर मैंने आपको बताया था दोस्तों, ये किसके लिए होता है? रिलेटिव, क्या दोस्तों, रिलेटिव डेंसिटी के लिए। लेकिन दोस्तों एग्जाम में रिलेटिव डेंसिटी नहीं दिया जाता है, वहां पे देते हैं स्पेसिफिक ग्रेविटी। क्या दोस्तों, जिससे आप कंफ्यूज हो जाओ, तो स्पेसिफिक ग्रेविटी इससे किया जाता है। हाइग्रोमीटर, क्या दोस्तों, हाइग्रोमीटर से क्या किया जाता है दोस्तों? ह्यूमिडिटी, क्या दोस्तों, ह्यूमिडिटी किया जाता है मेजर। ठीक है, स्फाइग्नोमैनोमीटर, क्या दोस्तों, स्फाइग्नोमैनोमीटर से क्या किया जाता है दोस्तों? स्फाइग्नोमैनोमीटर से ब्लड प्रेशर किया जाता है। ठीक है, एनेमोमीटर, क्या दोस्तों, एनेमोमीटर से क्या किया जाता है? विंड स्पीड, क्या दोस्तों, विंड स्पीड को मेजर किया जाता है। ठीक है, ये याद रखिएगा, ये आपसे सवाल बार बार पूछा जाता है। बैरोमीटर से दोस्तों प्रेशर मैप नापते हैं, क्या दोस्तों, बैरोमीटर से लिक्विड प्रेशर मापते हैं, ये भी याद रखिएगा, ये भी सवाल पूछ लिया जाता है। अल्टीमीटर से हाइट, क्या दोस्तों, अल्टीमीटर से अगर हम बात करें ये हाइट मेजर की जाती है, क्या मेजर किया जाता है? हाइट मेजर किया जाता है। फैथोमीटर से दोस्तों, फैथोमीटर से डेप्थ मेजर किया जाता है, फैथोमीटर से डेप्थ को मेजर करते हैं। चलें अगले सवाल पे, चलिए अगले सवाल बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों, who among the following introduce the local self government in India. निम्नलिखित में से दोस्तों किसने भारत में स्थानीय स्वशासन की शुरुआत की थी? Lord Ripon, Raja Ram Mohan Roy, Lord Mountbatten और लॉर्ड कैनिंग। जल्दी से बताइए दोस्तों किसने किया था?
फटाफट से आंसर करेंगे सभी लोग। यहाँ पे कह रहे सर लॉर्ड रिपन होने चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों, यहाँ पे लॉर्ड रिपन करेक्ट आंसर होंगे या फिर नहीं? ठीक है दोस्तों, जितने लोग लॉर्ड रिपन लॉर्ड रिपन कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होंगे। अच्छा दोस्तों, इन्हीं के समय में दोस्तों वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आया था दोस्तों, ठीक है, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट भी आया था, ये भी याद रखिएगा, ये भी पूछा जाता है। कब आया था दोस्तों? 1882 में, 1882 में। इनको दोस्तों किस नाम से जानते हैं दोस्तों हम लोग? Father of local self government के नाम से भी जानते हैं, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के नाम से भी जाने जाते हैं। राजा राम मोहन रॉय जी की अगर हम बात करें दोस्तों, राजा राम मोहन रॉय जी दोस्तों क्यों जाने जाते हैं दोस्तों? इन्होंने सती के लिए दोस्तों, सती को हटाने के लिए बहुत बड़ा रोल था इनका दोस्तों, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। सती सिस्टम कब हटी थी दोस्तों? 1829 के समय में, ठीक है। और दोस्तों 1828 में इन्होंने क्या किया था? ब्रह्मो समाज, क्या दोस्तों, ब्रह्मो समाज की स्थापना की थी। किसकी दोस्तों? ब्रह्मो समाज की स्थापना की थी, ये भी याद रखिएगा, पूछा जाता है, ठीक है। चलें आगे। ओके, यहाँ पे सभी का आंसर आ गया है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए आपकी स्क्रीन पर, लेकिन उससे पहले फटाफट से क्या करेंगे, शेयर करेंगे और लाइक करेंगे जिन्होंने अभी तक नहीं किया है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए, which can bind O2 molecules. दोस्तों कौन O2 अणुओं के साथ यहां पर आबंधन बना सकता है? रेड ब्लड सेल बना सकता है, व्हाइट ब्लड सेल बना सकता है, विटामिन B12 या फिर विटामिन E बना सकता है। जल्दी से बताएंगे। ओके, कमल कह रहे हैं sir I am new student. Okay Kamal, सभी के साथ जुड़ जाइए, यहाँ पर सभी लोग यहाँ पर डेली जुड़ते हैं और यहाँ पर तैयारी करते हैं। तो ऑप्शन आ रहा है सर 1 होना चाहिए। ओके, तो दोस्तों आरबीसी जितने लोग कह रहे हैं रेड ब्लड सेल, जिसको हम आरबीसी शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं, उनका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि देखिए रेड ब्लड सेल जो होता है वो ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है बॉडी में। व्हाइट ब्लड सेल को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों? Soldier of our body. क्यों सोल्जर कहते हैं दोस्तों? क्योंकि ये फाइट करता है, ठीक है। जब भी यहाँ पर दोस्तों कोई बीमारी बीमारी होने वाली होती है दोस्तों क्या करेगा, ये फाइट करेगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों हमारे बॉडी में आपको प्लेटलेट्स, आरबीसी, क्या दोस्तों आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स मिलते हैं, ठीक है। कहां से दोस्तों ये फॉर्म होते हैं? तो ये याद रखिएगा ये होते हैं बोन मैरो में। कहां पे दोस्तों? बोन मैरो में फॉर्म होते हैं, ये पूछा जाता है। रेड ब्लड सेल का और व्हाइट ब्लड सेल का दोस्तों रेशियो पूछा जाता है, तो याद रखिएगा 600:1 का रेशियो होता है। देखिए रेड ब्लड सेल कितने दिन तक रहता है दोस्तों? 120 दिन तक जिंदा रहता है, और व्हाइट ब्लड सेल दोस्तों 1 से 3 दिन तक जिंदा रहता है। उसके बाद ये क्या करते हैं, स्प्लीन में जाके गिर जाते हैं। कहाँ पे दोस्तों? स्प्लीन में जाके गिर जाते हैं, इसलिए दोस्तों इसको कहा जाता है ब्लड बैंक कहा जाता है। क्या कहते हैं दोस्तों? ब्लड बैंक, या फिर दोस्तों ग्रेवयार्ड भी कहा जाता है, ग्रेवयार्ड भी कहते हैं इसको, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ विटामिन B12 को क्या कहा जाता है, तो दोस्तों केमिकल नेम जो इसका साइनोकोबालामिन, क्या दोस्तों साइनोकोबालामिन है। और दोस्तों आपसे सवाल क्या पूछा गया था एसएससी में कि बताइए कोबाल्ट किसमें मिलता है, तो दोस्तों कोबाल, कोबाल यहाँ पे शब्द दिख रहा है, कोबाल से याद करिए दोस्तों, इसमें कोबाल्ट मिलता है, इसलिए इसका नाम साइनोकोबालामिन है, ऐसे याद कर सकते हैं। विटामिन ई का नाम क्या है दोस्तों, ये कई बार पूछा जाता है। तो हमने दोस्तों बात की थी यहाँ पर ई से क्या हो जाएगा दोस्तों, टोकोफेरॉल हो जाएगा। क्या दोस्तों? टोकोफेरॉल, टोकोफेरॉल, ठीक है। चलें आगे।
बहुत बढ़िया, यहाँ पे शिखा, वानी, मधुस्मिता, वेरी गुड रंजू। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के लिए। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए आपकी स्क्रीन पर ये रहा। Which state is the largest producer of tomatoes in India 2017-18? दोस्तों 2017-18 में भारत में टमाटर का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा था? आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल और दोस्तों यहाँ पे गुजरात। जल्दी से बताइए दोस्तों कहाँ पर टमाटर पाए जाते थे भैया सबसे ज्यादा? आंध्र प्रदेश कह रहे हैं, TND, okay. बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? यहाँ पे आंध्र प्रदेश जितने लोग कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर दोस्तों यहाँ पर आंध्र प्रदेश हो जाएगा। आंध्र प्रदेश के बाद दोस्तों अगर कोई सा राज्य था तो दोस्तों वो कर्नाटका था। कौन दोस्तों? कर्नाटका, जहां पर सबसे ज्यादा टमाटर होता है, ठीक है। कर्नाटक, अगर मैं टोमेटो की बात करूँ दोस्तों, इसमें कौन सा एसिड पाया जाता है? Oxalic acid. क्या दोस्तों? ऑक्सिलिक एसिड पाया जाता है, ये भी याद रखिएगा, ये भी सवाल पूछा जा सकता है। अगर मैं बात करूं मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है? सोयाबीन। क्या दोस्तों? सोयाबीन। सोयाबीन में दोस्तों सबसे ज्यादा क्या मिलता है? प्रोटीन। क्या दोस्तों? प्रोटीन मिलता है, ठीक है। पश्चिम बंगाल में सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है? राइस, चावल, ठीक है। गुजरात में दोस्तों क्या पाया जाता है? मूंगफली, जिसको हम कहते हैं ग्राउंड नट। और दोस्तों यहाँ पर कपास की खेती भी सबसे ज्यादा होती है, जिसको हम कहते हैं, जल्दी से बताइए कपास को हम क्या बोलते हैं दोस्तों? कॉटन बोलते हैं, ठीक है। तो कॉटन यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। सिमिलरली दोस्तों आपसे पूछा जा सकता है ओनियन, ओनियन मतलब प्याज। प्याज दोस्तों कहां पर? महाराष्ट्र में, ठीक है। दोस्तों अगर हम बात करें आपसे शुगर केन पूछा जाता है तो शुगर केन का आप बता सकते हैं दोस्तों महाराष्ट्र, ठीक है। इस तरीके से आप आंसर दे सकते हैं। वेरी गुड कमल, ज्योति, शिखा, सुष्मिता। अगले सवाल के लिए बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए आपके स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों। लेकिन आगे बढ़ने से पहले जितने भी मेरे मित्र यहाँ पर दोस्तों सीजीएल की, सीपीओ की या फिर एमटीएस की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, उनको अलग अलग प्लेटफॉर्म पे अलग अलग कोचिंग पे जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि testbook दोस्तों यहाँ पर लेकर आया है सुपर कोचिंग, जहां पर दोस्तों इंडिया के टॉप इंस्टीट्यूट के फैकल्टी आपको पढ़ा रहे हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे पैरामाउंट से फैकल्टी है, परचम क्लासेस से और दोस्तों यहाँ पे इंडिया स्टडी से। साथ में दोस्तों 3000 मॉक टेस्ट दिए जा रहे हैं, जो कि दोस्तों न्यू पैटर्न के बेस पे है। और आप यहाँ पर दोस्तों आप क्या कर सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो। और 200 से भी ज़्यादा दोस्तों स्टडी नोट्स हैं यहाँ पे आपके रिवीजन के लिए, आप इस जाके रिवीजन कर सकते हैं किसी भी टाइम, चाहे ट्रैवलिंग कर रहे हो, चाहे आप यहाँ पे दोस्तों खाली बैठे हैं, तो आप इससे रिवीजन कर सकते हैं। और आपके हर एक डाउट का ख्याल रखा गया है, डाउट को दोस्तों आपके सॉल्व किया जाएगा थ्रू डेली लाइव क्लासेस, और दोस्तों यहाँ पर आपको गाइड भी किया जाएगा। और अभी दोस्तों आप ले सकते हैं इस पर डिस्काउंट, मैक्सिमम डिस्काउंट लेने के लिए दोस्तों आपको कूपन कोड यूज करना है गौरव एम। क्या दोस्तों? GAURAVM, Gaurav M जैसे ही आप यूज करोगे दोस्तों यहाँ पे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा और आप यहाँ पे तैयारी भी अपनी कर पाओगे। और दोस्तों इसी वीडियो के नीचे लिंक आपको मिल जाएगी testbook सुपर कोचिंग की, वहां से आप दोस्तों इसको परचेस कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है, which one among the following is the main ingredients in cement. दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा सीमेंट का प्रमुख घटक है? जिप्सम, लाइमस्टोन, क्ले और ऐश। जल्दी से बताइए दोस्तों क्या होता है।
ए ऑप्शन के साथ जा रहे हैं यहाँ पे, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों, यहाँ पर ए ऑप्शन होगा या फिर नहीं होगा? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं जितने लोग ए कह रहे हैं उनका गलत आंसर हो जाएगा। करेक्ट आंसर यहाँ पे आशीष ने दिया है और शिखा ने दिया है और किसने दिया है, 47 ने दिया है, ठीक है। तो भैया यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों लाइमस्टोन। क्या होगा दोस्तों? लाइमस्टोन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए दोस्तों जिप्सम का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, CuSO4, ठीक है, डॉट 2H2O होता है, ठीक है दोस्तों। इसी को अगर मैं हीट करूंगा तो दोस्तों ये क्या कन्वर्ट हो जाएगा, CuSO4 dot half H2O हो जाएगा, ठीक है। उसको हम लोग कहते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस, POP कहते हैं, ठीक है। लाइमस्टोन क्या होता है दोस्तों, CaCO3 होता है, ये भी याद रखिएगा, पूछा जा सकता है, ठीक है। वेरी गुड, यहाँ पे वानी, सुष्मिता, शिखा, रजिया, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन में बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए आपके स्क्रीन पर ये रहा, the Qutub Minar was named after the Sufi sant. दोस्तों कुतुब मीनार का नाम सूफी संत डैश के नाम पर रखा गया। क्या दोस्तों कुतुबुद्दीन ऐबक के नाम पर, अलाउद्दीन सबीर कलियार के नाम पे, सैयद वहीद अशरफ के नाम पे, या ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पर? तो ठीक है, चलिए तो यहाँ पे दोस्तों सब लोग काकी काकी कह रहे हैं दोस्तों, करेक्ट आंसर होगा भाई काकी, काका तो नहीं होंगे, करेक्ट आंसर काकी होंगे। अच्छा दोस्तों कुतुब मीनार बनवाना किसने स्टार्ट किया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। किसने दोस्तों? कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाना स्टार्ट किया था। कुतुबुद्दीन ऐबक दोस्तों कौन था? ये दोस्तों संस्थापक था। किसका संस्थापक था दोस्तों? स्लेव डायनेस्टी का। क्या दोस्तों? स्लेव डायनेस्टी, जिसको ममलूक वंश भी कहा जाता है और जिसको दोस्तों गुलाम वंश भी कहा जाता है। कुतुब मीनार बनवाना कब स्टार्ट हुआ था? 1199 में बनाना स्टार्ट हुआ था। कुतुबुद्दीन दोस्तों ऐबक को लाख बख्श के भी नाम से जानते हैं। किस नाम से दोस्तों? लाख बख्श के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों कुतुबुद्दीन ऐबक ने 2.5 दिन का झोपड़ा भी बनवाया था। 2.5 दिन का, 2.5 दिन का क्यों कहा जाता है? क्योंकि दोस्तों कहा जाता है भैया 2.5 दिन में इसने क्या किया था, 2.5 दिन का झोपड़ा बनवा दिया, तभी इसको 2.5 दिन बोला जाता है। कहां पर है दोस्तों? ये अजमेर के पास में है और अजमेर कहां पर है दोस्तों? राजस्थान में है। देखिए दोस्तों ये दोस्तों अपने नाम पर इसने कुतुब मीनार नहीं रखा, इसने दोस्तों ये सूफी संत से इन्फ्लुएंस था, किससे? ख्वाजा कुतुबुद्दीन ऐबक पे, उसके नाम पर रखा गया कुतुब मीनार। और दोस्तों इसको पूरा करवाया था इल्तुतमिश ने। किसने करवाया था? पूरा करवाया था इल्तुतमिश ने। यह भी सवाल आपसे पूछा जाता है, ठीक है। चलें आगे की तरफ। वेरी गुड वानी, सदाब, शिखा, ज्योति, समृद्ध। अगले सवाल पे बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, Indira point is near to. दोस्तों इंदिरा पॉइंट डैश के पास है, Car Nicobar, Little Nicobar, Great Nicobar और कमोरोटा के पास है। जल्दी से बताइए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट से आंसर करेंगे। हाँ पिछले का करेक्ट आंसर है, यहाँ पे कह रहे सर होना चाहिए, ठीक है। चलिए तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर कह रहे सर होगा सी सी सी, उनका करेक्ट आंसर होगा ग्रेट निकोबार, ठीक है। ग्रेट निकोबार यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों सवाल ये पूछा जाता है, ये तो है दोस्तों आपके दक्षिण भारत का पॉइंट, उत्तर भारत को क्या कहते हैं? जल्दी से बताइए उत्तर भारत के पॉइंट को क्या कहा जाता है, फटाफट से बताएंगे, जल्दी से बताइए। हाँ यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है, जल्दी से बताना है। Yes, very good. यहाँ पे दोस्तों अगर मैं नॉर्थ का जो पॉइंट है दोस्तों उसको कहा जाता है इंदिरा कोल। क्या कहते हैं दोस्तों? इंदिरा कोल कहा जाता है। और दोस्तों इस ग्रेट निकोबार के बाद जो दक्षिण भारत में साउथ में दोस्तों उसको कहते हैं हम इंदिरा पॉइंट। और दोस्तों इसका नाम दिया गया था 1985 में। ठीक है, अगर नॉर्थ ईस्ट की दोस्तों अगर हम बात करते हैं, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट में दोस्तों जो पॉइंट है उसको हम क्या कहते हैं? किबिथू कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? किबिथू कहते हैं, ये भी याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल दोस्तों आपके लिए, स्टैगफ्लेशन रेफर्स टू। दोस्तों मुद्रा स्फीति जनित मंदी से तात्पर्य क्या है? Recurring booms and depressions in the economy, fluctuation in autonomous investment, low inflation rate and high economic growth, high inflation rate and slow economic growth. जल्दी से बताइए यहाँ पे करेक्ट आंसर। और दोस्तों जिन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया फटाफट से शेयर करेंगे और लाइक करेंगे। यहाँ पे डी ऑप्शन, डी ऑप्शन, तो दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन दोस्तों, in which case did Supreme Court hold that Parliament can amend any part of the fundamental part of the Constitution including fundamental rights under the Article 368? दोस्तों किस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने माना कि संसद अनुच्छेद 368 के तहत मौलिक अधिकार कारकों सहित संविधान के किसी भी हिस्से को संशोधन कर सकती है? Saint Stephen College versus Delhi, या फिर केशवानंद भारती केस, या Maneka Gandhi versus Union of India, या इनमें से कोई भी नहीं। जल्दी से बताइए यहां पे करेक्ट आंसर क्या होगा। ठीक है, यहां पर आंसर आना स्टार्ट हो चुका है सर, होना चाहिए option number B, B, B. तो दोस्तों जितने लोग यहां पर कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर बी, उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट आंसर होगा केशवानंद भारती केस वर्सेस यहां पर केरला। ठीक है, अब देखिए दोस्तों ये कब हुआ था? 1973 में। अगर मैं बात करता हूं पार्लियामेंट की, पार्लियामेंट दोस्तों कौन से अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 79 में है। इसके अंदर दोस्तों क्या क्या आता है? लोकसभा आता है, लोकसभा कौन से अनुच्छेद में है? 81 में है। राज्यसभा भी आता है, राज्यसभा कौन से अनुच्छेद में है? अनुच्छेद दोस्तों 80 में है। और दोस्तों प्रेसिडेंट आते हैं, प्रेसिडेंट किसमें है दोस्तों? अनुच्छेद 52 में है, ये याद रखिएगा। सुप्रीम कोर्ट की अगर मैं बात करता हूं, सुप्रीम कोर्ट दोस्तों कौन से अनुच्छेद में आता है? अनुच्छेद 124 में आता है। सुप्रीम कोर्ट के दोस्तों अभी सीजीआई कौन है दोस्तों? सीजीआई याद रखिएगा यू यू ललित हैं। ठीक है, पहले दोस्तों कौन थे? पहले तो एचजे कनिया थे। कौन दोस्तों? एचजे कनिया थे, ये भी याद रखिएगा, ये आपसे सवाल पूछा जाता है। कितनी सीट्स होती है दोस्तों सुप्रीम कोर्ट में? 34 सीट होती। कितनी दोस्तों? 34, जिसमें से एक सीजीआई होती है, बाकी 33 क्या होते हैं दोस्तों? यहाँ पे जजेस होते हैं। अगला सवाल आपके लिए दोस्तों ये रहा, Who founded the Kanva dynasty? दोस्तों कन्वा वंश की स्थापना किसने की थी? देवभूति, वासुदेव, या फिर दोस्तों यहाँ पे सुसरमन, या फिर सतवाहना। जल्दी से बताइए दोस्तों कौन है यहाँ पे फाउंडर? कन्वा डायनेस्टी के आपको फाउंडर पूछा गया है दोस्तों, फटाफट से बताएंगे। यहाँ पर ऑप्शन ठीक है। चलिए दोस्तों जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर होना चाहिए ऑप्शन नंबर ठीक है दोस्तों, जितने लोग कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर 2 2 2, उनका करेक्ट आंसर होगा वासुदेव। देखिए दोस्तों बहुत सारे ऐसे डायनेस्टी के उनके फाउंडर पूछे जाते हैं, ठीक है। जैसे आपसे पूछेंगे बाहमनी के, कौन दोस्तों? बाहमनी के अगर फाउंडर पूछेंगे तो बाहमनी के कौन थे दोस्तों? हसन गंगू। कौन थे दोस्तों? हसन गंगू थे, ठीक है। राष्ट्रकूटा के पूछा जाएगा, किसके दोस्तों? राष्ट्रकूटा डायनेस्टी का पूछा जाएगा तो कौन थे राष्ट्रकूटा डायनेस्टी के? दंती दुर्गा। कौन थे दोस्तों? दंती दुर्गा थे, ठीक है दोस्तों। प्रतिहारा का पूछा जाएगा, प्रतिहारा का तो कौन थे दोस्तों? नागभट्ट थे। कौन दोस्तों? नागभट्ट थे, ठीक है। फिर आपसे पूछा जाएगा विजयनगर, क्या दोस्तों? विजयनगर अंपायर का पूछा जाएगा तो विजयनगर के कौन थे दोस्तों? हरिहर और बुक्का। कौन दोस्तों? हरिहर और बुक्का थे, ठीक है। चोल वंश, चोल वंश के संस्थापक कौन थे दोस्तों? जल्दी से बताएंगे। विजाल्या। कौन दोस्तों? विजाल्या थे, ये भी आपको याद रखना है। इस तरीके से दोस्तों बहुत सारी डायनेस्टी आपको दे दी जाती है और आपसे पूछा जाता है कि भैया इसके फाउंडर कौन थे। जैसे कि चंदेल वंश के कौन संस्थापक थे? चंदेल के दोस्तों ननूक। कौन थे दोस्तों? ननूक जो थे वो फाउंडर थे, ठीक है। बढ़े अगले सवाल पे। वेरी गुड, यहाँ पे बढ़ते हैं अगले सवाल के लिए। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए आपकी स्क्रीन पर ये रहा। दोस्तों यहाँ पर पूछा गया है what is the scientific name of the Asian elephant. एशियाई हाथी का दोस्तों वैज्ञानिक नाम क्या है? क्या वो दोस्तों पैंथेरा टिग्रिस है, पैंथेरा लियो है, एल्फास मैक्सिमस है या हिप्पोपोटामस एम्फीबियस है? जल्दी से बताएंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। सी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं, ओके। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। पैंथेरा टिग्रिस तो दोस्तों टाइगर को कहा जाता है। किसको दोस्तों? टाइगर को कहा जाता है। पैंथेरा दोस्तों अगर लियो की बात करें तो लेपर्ड को कहते हैं। किसको दोस्तों? लेपर्ड को कहते हैं। और दोस्तों हिप्पोपोटामस एम्फीबियस हिप्पोपोटामस को कहा जाता है, दरियाई घोड़े को, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, name the naval ship on which royal mutiny of 1946 occur. दोस्तों उस नौसेना जहाज का नाम बताइए जिस पर 1946 का जहां पे जल सेना विद्रोह हुआ था। यहाँ पे HMIS Chilka, HMIS Sarhad, HMIS Jamnagar या फिर दोस्तों HMIS तलवार। यहाँ पे कह रहे सर HMIS तलवार होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों, यहाँ पे तलवार करेक्ट आंसर होगा या फिर नहीं होगा? ठीक है दोस्तों, जितने लोग यहाँ पे तलवार तलवार कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। फरवरी 1946 में दोस्तों ये हुआ था, ठीक है। अगला question, Tulsidas wrote Ramcharitmanas during the reign of. दोस्तों तुलसीदास ने रामचरितमानस किसके शासनकाल में के दौरान लिखी थी? जहांगीर, अकबर, रामरया या फिर कृष्णदेव रया? किसके समय में लिखी थी दोस्तों? अकबर कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है दोस्तों, जितने लोग अकबर अकबर कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ पे अकबर हो जाएगा। दोस्तों अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तुलसीदास जी को दोस्तों, तो इनको दोस्तों भारत का विलियम शेक्सपियर भी कहा जाता है। क्या कहते हैं दोस्तों? विलियम शेक्सपियर भी कहा जाता है, ये भी याद रखिएगा, आपसे बोला जाता है, ठीक है। भारत के किसके दोस्तों? भारत के विलियम शेक्सपियर, ठीक है। अगर हम बात करें अकबर की दोस्तों, तो अकबर अकबर का दोस्तों जन्म कब हुआ था? दोस्तों 1542 में। कब दोस्तों? 1542 में जन्म हुआ था। राजा कब बना था दोस्तों? 1556 में बना था। उस समय दोस्तों ये 13-14 साल का था। किसके संरक्षण में दोस्तों ये बड़ा हुआ था? बैरम खां के संरक्षण में बड़ा हुआ था। दोस्तों अगर हम बात करें सेकंड बैटल ऑफ पानीपत हुई थी दोस्तों, सेकंड बैटल ऑफ पानीपत 1556 में, ठीक है। किसके किसके बीच हुई थी? अकबर और हेमू के बीच में। किसके दोस्तों? अकबर और हेमू के बीच में हुई थी। अब देखिए दोस्तों इसने इबादत खाना भी खोला था जिससे रिलीजियस डिस्कशन हो जाए, लेकिन बाद में उसको बंद करना पड़ा क्योंकि वहां पे डिबेट होने लगे थे, आर्ग्यूमेंट होने लगे थे। दोस्तों दीन इलाही की शुरुआत की थी। किसकी दोस्तों? दीन इलाही की शुरुआत की थी, ठीक है। इसको ज्वाइन करने वाले सबसे पहले दोस्तों बीरबल, इनके प्रिय मित्र और दोस्तों पहले हिंदू जिनका नाम दोस्तों रियल नेम है महेश दास के दोस्तों महेश दास। इन्होंने दोस्तों झरोखा सिस्टम लाया था। झरोखा सिस्टम, झरोखा सिस्टम क्या होता है दोस्तों? जो रानियां थी दोस्तों वो खिड़की से क्या करती थी, देखती थी राजा जब भी कभी विजय प्राप्त करके आते थे, ठीक है, वहां से दोस्तों परफॉर्मेंस वगैरह देखती थी। ऊपर दोस्तों छोटी छोटी खिड़कियों को झरोखा कहा जाता था, इसलिए इसको झरोखा सिस्टम बोलते हैं। अकबर के दरबार में दोस्तों 9 रत्न थे, 9 ज्वेल्स थे, ठीक है। 9 ज्वेल्स कौन थे दोस्तों? बात बात पर MDH। क्या दोस्तों? बात बात पर MDH, ये ट्रिक थी दोस्तों। बात बात पर MDH मतलब बी से क्या होगा? बीरबल। ए से क्या होगा? अबुल फजल। क्या दोस्तों? अबुल फजल। दोस्तों अबुल फजल की अगर हम बात करें, इन्होंने ही अकबरनामा लिखा था। क्या दोस्तों? अकबरनामा। ये आपसे सवाल पूछा गया था कि अकबरनामा जो है वो दोस्तों किसने लिखा है, ये नहीं पूछा था, कितने वॉल्यूम में लिखा है, तो दोस्तों 3 वॉल्यूम में लिखा है, ये सवाल पूछा गया था। इतना डीप जाकर एसएससी में एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है। चलिए अब देखिए दोस्तों अगर हम बात करें टी से क्या हो जाएगा दोस्तों? टी से यहाँ पे तानसेन हो जाएंगे। तानसेन जिनको दोस्तों क्या कहा जाता है? फादर ऑफ हिंदुस्तानी म्यूजिक। क्या दोस्तों? फादर ऑफ हिंदुस्तानी म्यूजिक भी इनको कहा जाता है, ये याद रखिएगा, आपसे सवाल पूछा जा सकता है, ठीक है। बी से क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे? भगवंत दास। क्या दोस्तों? भगवंत दास हो जाएंगे। ए से अब्दुल रहीम खाने खाना। कौन दोस्तों? अब्दुल रहीम खाने खाना। अब्दुल रहीम खाने खाना ने दोस्तों तुझके बाबरी को यहाँ पर कन्वर्ट किया था पर्शियन लैंग्वेज में, जिसका नाम कर दिया था बाबरनामा। क्या कर दिया था? बाबरनामा। बाबरनामा दोस्तों कौन से लैंग्वेज में है? पर्शियन लैंग्वेज में है। दोस्तों एम से क्या हो जाएगा दोस्तों? यहाँ पर एम से हो जाएंगे मानसिंह। कौन हो जाएंगे? मानसिंह। और दोस्तों डी से कौन होंगे? मुल्ला दो प्याजा। क्या दोस्तों? मुल्ला दो प्याजा। और एच से हो जाएंगे हकीम हुकम। कौन दोस्तों? हकीम हुकम हो जाएंगे। ये 9 रत्न थे दोस्तों अकबर के दरबार में, ठीक है। Very good Neha, Krishna, HR, Govind. चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों, यहां पर आपसे पूछा गया है which of the following element is not added to the basic structure of the constitution by Kesavananda Bharati case. दोस्तों यहां पर केशवानंद भारती मामले में दोस्तों निम्नलिखित में से किस तत्व को संविधान की मूल संरचना में नहीं जोड़ा गया है? Freedom and dignity of individual, separation of powers between the legislature and executive and the judiciary. दोस्तों थर्ड ऑप्शन है जुडिशियल रिव्यू और फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई भी नहीं। फटाफट से बताएंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा।
यहां पे बी ऑप्शन के साथ देखिए कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है, सॉल्यूशन पता नहीं, सॉल्यूशन जो मिला तो क्वेश्चन क्या था पता नहीं। कोई बात नहीं, दिल पे हाथ रखिए और समझा लीजिए कि भैया ऑप्शन नंबर सी यहां पे करेक्ट आंसर है, जुडिशियल रिव्यू। जुडिशियल रिव्यू दोस्तों यहां पर नहीं था, ठीक है, जुडिशियल रिव्यू जो है वो यहां पर केशवानंद भारती केस में नहीं था। जुडिशियल रिव्यू दोस्तों हमारे भारतीय संविधान में कौन से देश से लिया गया है, ये आपसे सवाल पूछा जाता है, ध्यान से देखिएगा दोस्तों, यूएसए से लिया गया है। अब देखिए दोस्तों एक सवाल बनता है कि जुडिशियल सिस्टम हमारे भारत में कहां से लिया गया है, सभी लोग बताएंगे कमेंट करके। देखिए जुडिशियल रिव्यू तो आपने बता दिया यूएसए से लिया गया है, जुडिशियल सिस्टम कहां से लिया गया है ये आपको बताना है, जल्दी से बताएंगे। और दोस्तों जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है फटाफट से लाइक करेंगे और शेयर करेंगे जल्दी जल्दी से। यूके कह रहे हैं नहीं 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 नहीं, जुडिशियल सिस्टम दोस्तों लिया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से लिया गया है। हो गई गलती, यही तो एग्जामिनर चाहता है, ठीक है। यस, नेहा ने करेक्ट आंसर दिया है, गोविंद ने दिया है, अभिषेक ने दिया है। तो देखिए दोस्तों गलती मत करिएगा, इसी तरीके से एग्जामिनर क्वेश्चन करके आपको फंसाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, which of the following Pallava ruler was also known as Mamalla? दोस्तों निम्नलिखित में से किस पल्लव शासक को ममला के नाम से भी जाना जाता है? क्या वो महेंद्र वर्मन 1 है, नरसिम्हा वर्मन 1 है, नरसिम्हा वर्मन 2 है या सिम्हा विष्णु है? जल्दी से बताएंगे। मिस्टेक से गलती हो गई, कोई बात नहीं दोस्तों, गलती होती है तो सीखना भी हमारा ही फर्ज है कि हम उससे सीखें। हाँ जी, यहाँ पे ऑप्शन नंबर ठीक है। चलिए दोस्तों जितने लोग ऑप्शन नंबर कह रहे हैं सर होना चाहिए 2 2 2, उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2। दोस्तों इन्होंने क्या किया था, टाइटल भी अज्यूम किया था, कौन सा? वतापी कोंडा का। कौन सा दोस्तों? वतापी कोंडा का टाइटल लिया था। कब लिया था वतापी कोंडा का टाइटल? जब इन्होंने पुलकेशिन 2 को हराया था। किसको दोस्तों? पुलकेशिन 2 को हराया था। अब देखिए दोस्तों सवाल यहां पर आता है कि पल्लव वंश के फाउंडर कौन थे? सभी लोग बताएंगे पल्लव वंश के फाउंडर, जल्दी जल्दी से कमेंट करके बताना है पल्लव वंश के फाउंडर। हाँ, वतापी कोंडा जो है इन्होंने टाइटल लिया था। वेरी गुड सदाब, राहुल बहुत बढ़िया। सिम्हा विष्णु, क्या बात है भाई, सिम्हा विष्णु होंगे, ठीक है। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों, क्या सिम्हा विष्णु है या फिर नहीं है? ठीक है दोस्तों, जितने लोग सिम्हा विष्णु सिम्हा विष्णु कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा सिम्हा विष्णु हो जाएंगे, ठीक है। अब देखिए दोस्तों एक सवाल एक और आता है दोस्तों। अच्छा, फिर पुलकेशिन फर्स्ट किसके थे दोस्तों फाउंडर? एक बार मुझे फटाफट से दोस्तों बता दीजिए, अगर सिम्हा विष्णु इसके थे तो पुलकेशिन फर्स्ट जो थे वो किस डायनेस्टी के दोस्तों संस्थापक थे, वो किसके फाउंडर थे, ये आपको बताना है कमेंट करके फटाफट से। फिर बढ़ते हैं आगे के लिए।
टीडी ने बहुत जल्दी से बताया है, टीडी बहुत बढ़िया, क्या बात है। राजपूता के नहीं दोस्तों, वर्धन डायनेस्टी के कैसे हो सकते दोस्तों, ये किसके थे दोस्तों? वर्धन डायनेस्टी के। अच्छा बताइए, ये फाउंडर होते तो हर्षवर्धन को पुलकेशिन टू क्यों हराता भाई, है ना? हर्षवर्धन तो वर्धन डायनेस्टी के थे, ये तो दोस्तों चालुक्य के, किसके दोस्तों? चालुक्य के थे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा दोस्तों, the aim of the Rowlatt Act was, दोस्तों रौलत अधिनियम का उद्देश्य क्या था? To provide for compulsory economic support to the British for efforts, to curb the activities of trade unions, to curtail the civil liberties of Indian, या to provide legal support to socio religious reforms in India. जल्दी से बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों। यहाँ पर अभी हम 148 लोग लाइव हैं, लेकिन लाइक इतने कम क्यों दोस्तों? फटाफट से इसको भी 148 की तरफ लेके चलते हैं। 4 ऑप्शन कह रहे हैं कई लोग, कई लोग सी ऑप्शन यहाँ पर कह रहे हैं। ओके, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं जितने लोग यहाँ पे सी ऑप्शन कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा to curtail the civil liberties of Indian, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। क्यों दोस्तों? क्योंकि रौलत एक्ट में दोस्तों ना दलीलें करने दी जा रही थी ना वकीलें करने दी जा रही थी। जो आपकी आज़ादी थी उसको दोस्तों क्या किया जाता था, कम किया जाता था। भारतीयों की नागरिक स्वतंत्रता पर अंकुश लगाना उनका लिए दोस्तों ये था एम, ठीक है। रौलत एक्ट कब आया था? 1919 में दोस्तों। 1919 में दोस्तों हमने बात की थी जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था, जो हमारे लिए दोस्तों सबसे खतरनाक था, क्योंकि देखिए दोस्तों अमृतसर में बैसाखी का त्यौहार मना रहे थे और जनरल डायर जो था बहुत खराब आदमी, 50 आदमियों को लाके गोलीबारी कर दी दोस्तों, और इतनी गंदी तरीके से की थी कि 1400 से भी ज़्यादा लोग दोस्तों, बूढ़े बच्चे नौजवान मारे गए जो बेकसूर थे। और कहा जाता है आज भी दोस्तों वहां पर निशान है गोलियों के, अगर हम जाके देखें तो। चलिए ठीक है। अच्छा दोस्तों और क्या हुआ था? रौलत एक्ट आया था, ठीक है। रौलत एक्ट के अलावा क्या हुआ था दोस्तों? मॉन्टेक चेम्सफोर्ड रिफॉर्म आया था। क्या दोस्तों? मॉन्टेक चेम्सफोर्ड रिफॉर्म आया था। और दोस्तों खिलाफत मूवमेंट, क्या दोस्तों? खिलाफत मूवमेंट जो है 1919 में। रौलत एक्ट को दोस्तों अपोज करने के लिए हमने 1920 में शुरुआत की थी। यहाँ पर दोस्तों किसकी? नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की। किसकी दोस्तों? नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की शुरुआत की थी। लेकिन दोस्तों ये ज़्यादा समय तक चल नहीं पाया। 1922 में चौरी चौरा कांड के बाद, किसके बाद दोस्तों? चौरी चौरा कांड के बाद इसको क्या किया गया? खत्म कर दिया गया, कॉल्ड ऑफ कर दिया गया, ठीक है। चलिए very good Shikha, Abhishek, Radha, TD, Govind, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन के लिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, which among the following traditional painting is associated with the state of Andhra Pradesh. दोस्तों यहां पर निम्नलिखित में से पारंपरिक चित्रकलाओं में से कौन आंध्र प्रदेश राज्य से संबंधित है? वर्ली, तंजोर, लेपाक्षी और जडोपतिया। जल्दी से बताइए दोस्तों कौन सी है। यहां पे सी ऑप्शन कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों?
तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर सी कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, करेक्ट आंसर यहाँ पे सी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। वर्ली झारखंड की है, कहाँ की दोस्तों? झारखंड की है। साझी पेंटिंग क्या दोस्तों? साझी पेंटिंग कहाँ की है दोस्तों? ये है दोस्तों यूपी की है, ठीक है दोस्तों। अगर हम बात करें यहाँ पे मधुबनी, क्या दोस्तों मधुबनी पेंटिंग, मधुबनी पेंटिंग कहाँ की है? बिहार की है। कहाँ की दोस्तों? बिहार की है। खम्बन पेंटिंग क्या दोस्तों? खम्बन पेंटिंग, खम्बन पेंटिंग कहाँ की है? सभी लोग बताएंगे कमेंट करके फटाफट से, जल्दी से बताइए दोस्तों खम्बन पेंटिंग कहाँ की है, सभी को बताना है। खम्बन पेंटिंग अभी तक नहीं आया, बिहार की नहीं है, यूपी, यूपी का तो दोस्तों अभी आपने बताया साजी है। खम्बन, खम्बना का खाओ भी कहते हैं इसको दोस्तों, खम्बना का खाओ पेंटिंग उस दोस्तों आपको कहां पर मिलेगी? ये मणिपुर में। कहां पर दोस्तों? मणिपुर में। कंफ्यूज मत होइएगा, याद रखिएगा, ठीक है। चलें आगे, ठीक है, अगले सवाल पे बढ़ते दोस्तों। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ठीक है दोस्तों। What was the act 3/1872? दोस्तों अधिनियम 3 1872 क्या था? क्या वो सोशल रिफॉर्म एक्ट था, ज्यूरी एक्ट था, रेवेन्यू एक्ट था, या फिर एग्जीक्यूटिव एक्ट था? जल्दी से बताइए दोस्तों क्या था। बफरिंग कह रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे दोस्तों बफरिंग हो रही है क्या? एक बार बता दीजिए, अगर बफरिंग हो रही तो हम टेक्निकल टीम को तुरंत बता दें, अगर नहीं हो रही तो एक बार थम्स अप कर देंगे। ए ऑप्शन के साथ जा रहे हैं, ओके। वानी भी कह रहे हैं सर ए ऑप्शन होना चाहिए, बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है दोस्तों, जितने लोग ए ए कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, करेक्ट आंसर हो जाएगा A option. Social reform act दोस्तों इसको हम लोग क्या कहते हैं यहाँ पे? मैरिज रिफॉर्म एक्ट भी कहते हैं क्या दोस्तों? जल्दी से बताइए। अच्छा नहीं हो रही है बफरिंग, नहीं हो रही है, ओके बहुत बढ़िया, ठीक है। तो दोस्तों अगर हम बात करें 1872 में जो आया था इसको हम लोग स्पेशल मैरिज एक्ट भी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? स्पेशल मैरिज एक्ट भी कहा जाता है। किसको? एक्ट 3 को, 1872 वाले को, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, बी सेल्स या बीटा सेल्स और T cells are the main types of which of the following. दोस्तों यहां पर पूछा गया है बी कोशिकाएं और टी कोशिकाएं निम्न में से किसके मुख्य प्रकार हैं? क्या वो लिम्फोसाइट के हैं या फिर फैगोसाइट के, मैक्रो फेजेस के हैं या फिर दोस्तों मोनोसाइट्स के हैं? जल्दी से बताइए। यहां पर ए ऑप्शन कह रहे हैं रॉकर, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? लिम्फोसाइट, ओके। तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर लिम्फोसाइट कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। लिम्फोसाइट दोस्तों कैसा है? डब्ल्यूबीसी व्हाइट ब्लड सेल है ना दोस्तों, व्हाइट ब्लड सेल। और दोस्तों सबसे बड़ा व्हाइट ब्लड सेल क्या होता है दोस्तों? मोनोसाइट होता है क्या लार्जेस्ट? जल्दी से बताइए। अच्छा दोस्तों यहाँ पे रेड ब्लड सेल को दोस्तों हम लोग क्या कहते हैं? आरबीसी को इरिथ्रोसाइट कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? इरिथ्रोसाइट कहते हैं। ये भी पूछा जाता है। एक दोस्तों आपसे पूछा जाता है कि यहाँ पे दोस्तों ब्लड कोगुलेशन में कौन हेल्प करता है दोस्तों? तो वो करता है प्लेटलेट। क्या दोस्तों कौन करता है दोस्तों यहाँ पे? प्लेटलेट्स हेल्प करते हैं, ये भी याद रहे। कैसे करते हैं दोस्तों? आपको पता है जब भी कोई चोट लगती है तो प्लेटलेट्स क्या करते हैं? थ्रोम्बिन और प्रोथ्रोम्बिन को एक्टिव करते हैं और वो जाकर वहां पर एक्टिव होते हैं, ठीक है।
चलें यहाँ पर अभिषेक, शिखा, रॉकर, रजिया, सलोनी, वानी, बहुत बढ़िया। अगले सवाल पे बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों, civil disobedience movement was started in 1930 with dash. दोस्तों सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में किसके साथ शुरू किया गया था? रौलत सत्याग्रह के साथ, चंपारण मूवमेंट के साथ, डांडी मार्च के साथ या फिर खिलाफत मूवमेंट के साथ? जल्दी से बताइए दोस्तों। सी ऑप्शन कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों कि यहाँ पे सी ऑप्शन होगा? तो दोस्तों जितने लोग डांडी मार्च कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट आंसर यहाँ पे डांडी मार्च हो जाएगा। डांडी मार्च दोस्तों शुरू की गई थी 1930 में। ठीक है दोस्तों, कहाँ से कहाँ तक की गई थी? साबरमती से डांडी तक। कहाँ से दोस्तों? साबरमती से डांडी तक। किसने लीड किया था दोस्तों? गांधी जी ने लीड किया था। किसने दोस्तों? गांधी जी ने लीड किया था। कितने दिन लगे थे? 24 दिन लगे थे। कितने डेलीगेट्स थे दोस्तों? 79 डेलीगेट्स थे। कितने दोस्तों? 79 डेलीगेट्स थे। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक सवाल पूछा जाता है कि तमिलनाडु में किसने शुरुआत की थी? जल्दी से बताइए, तमिलनाडु में किसने शुरुआत की थी, ये पूछा जाता है आपसे, फटाफट से बताएंगे। Very good Ranju, Shadab, rocker, very good rocker, बहुत बढ़िया। सी राजा गोपालचारी ने। किसने दोस्तों? सी राजा गोपालचारी ने शुरुआत की थी। किसने दोस्तों? सी राजा गोपालचारी ने शुरुआत की थी, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, चलें आगे की तरफ। अच्छा दोस्तों, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट कब खत्म कर दिया गया था? तो दोस्तों 1931 में किया गया था। कब दोस्तों? 1931 में। कब दोस्तों? जब यहां पर हुआ था गांधी इरविन पैक्ट। क्या दोस्तों? गांधी इरविन पैक्ट साइन हुआ था, उसके बाद दोस्तों इसको खत्म कर दिया गया। ठीक है, चलें आगे। चलिए, वेरी गुड, यहाँ पे राजलक्ष्मी, सुमा, रंजू, शिखा, वेरी गुड। अगले सवाल बढ़ते दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों। दोस्तों radar is used for, radar का उपयोग किया जाता है किस लिए किया जाता है? Detecting objects by using light waves, या फिर दोस्तों reflecting sound waves to detect object, determining the presence and location of the object, या ट्रैकिंग रेन बियरिंग क्लाउड्स। जल्दी से बताएंगे फटाफट से। 3 बोल रहे हैं यहां पर, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? तो दोस्तों जितने लोग यहां पर 3 3 कह रहे हैं उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा 3। अच्छा दोस्तों, यहाँ पे रडार का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों? रेडियो डिटेक्टिंग एंड रेंजिंग। क्या दोस्तों? डिटेक्टिंग एंड रेंजिंग इसका दोस्तों फुल फॉर्म होता है, ये याद रखिएगा, ये पूछा जाता है। अब देखिए दोस्तों, अगर मैं बात करता हूं, यहाँ पे आपसे पूछा जाता है कि रेडियो वेव है जो वो किससे टकराकर वापस आती है, तो दोस्तों रेडियो वेव की अगर मैं बात करता हूं तो वो आइनोस्फीयर से, किससे दोस्तों? आइनोस्फीयर से टकराकर वापस आती है, ये दोस्तों याद रखिएगा, आपसे पूछा जाता है। दोस्तों मैंने इसके लिए आपको वेव के याद करने के लिए एक ट्रिक बताई थी, वो थी RMIVUXG। ठीक है, आर से हो जाएगा रेडियो वेव, क्या दोस्तों रेडियो वेव, एम से हो जाएगा माइक्रो, क्या दोस्तों माइक्रो, आई से होगा इंफ्रा, क्या दोस्तों इंफ्रा, we से होगा विजिबल, क्या दोस्तों विजिबल, you से होगा अल्ट्रा, ठीक है अल्ट्रा, एक्स से होगा एक्सरे और जी से होगा गामा रे। ठीक है, अब देखिए दोस्तों, अगर आप राइट से दोस्तों सॉरी लेफ्ट से राइट की तरफ जाओगे, रेडियो वेव का दोस्तों सबसे ज़्यादा वेवलेंथ होता है। क्या होता है दोस्तों? सबसे ज़्यादा वेवलेंथ होता है, ठीक है। अगर आप यहाँ पे रेडियो वेव की तरफ से दोस्तों गामा रेस की तरफ जाओगे तो वेवलेंथ कम होता चला जाएगा। और सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी जो होती है वो होती है दोस्तों गामा रेस की, ठीक है। गामा रेस की फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा होती है। जब आप दोस्तों गामा की तरफ से दोस्तों मतलब राइट की से लेफ्ट की तरफ आओगे तो फ्रीक्वेंसी कम होती जाएगी, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलें आगे, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों, यहां पर है which one of the following was not Chishti Sufi Sant. दोस्तों निम्नलिखित में से कौन चिश्ती सूफी संत नहीं थे? ख्वाजा मोइनुद्दीन, बाबा फरीदुद्दीन गंज ए शकर, निजामुद्दीन औलिया, शेख बहाउद्दीन जकरिया। जल्दी से बताइए दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर। बी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं, रॉकर भी बी के साथ जा रहे हैं, बाकी लोग क्या करते हैं दोस्तों? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं जितने लोग बी के साथ जा रहे हैं उनका यहां पर होने वाला है गड़बड़, क्योंकि करेक्ट आंसर हो जाएंगे शेख बहाउद्दीन जकरिया यहां पर करेक्ट आंसर होंगे, ठीक है। हाँ, मोहन का करेक्ट आंसर है यहाँ पे। चलिए ऑप्शन नंबर हाँ जी 4 यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलें आगे, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, in which state are Aravalli range situated. Aravalli श्रेणी जो है वो किस राज्य में स्थित है? राजस्थान में है, हिमाचल प्रदेश में है, उड़ीसा में है और उत्तराखंड में है। अरावली रेंज आपसे पूछी गई है भाई कहां पर आपको देखने को मिलती है। ए ऑप्शन नेहा, देवेंद्र, बरद, ठीक है, रॉकर, कृष्णा, बहुत बढ़िया दोस्तों। यहाँ पे होगा राजस्थान। अरावली रेंज की बात करें दोस्तों ये ओल्डेस्ट रेंज है, ठीक है, ओल्डेस्ट रेंज। इसी को दोस्तों हम लोग क्या कहते हैं? रेसिडुअल माउंटेन कहते हैं, रेसिडुअल माउंटेन, ठीक है। कहाँ से कहाँ तक है दोस्तों? ये गुजरात से मेनली कहाँ तक है? दिल्ली तक है। लेकिन जो मेन दोस्तों फैलाव है इसका दोस्तों ये अरावली जो है वो राजस्थान में, राजस्थान को दोस्तों ये बांटती है, ये याद रखिएगा। अरावली रेंज पे ही दोस्तों आपको गुरु शिखर, क्या दोस्तों गुरु शिखर इसकी पीक पॉइंट है। क्या दोस्तों पीक पॉइंट जो है दोस्तों अरावली रेंज की वो क्या है? गुरु शिखर है, जिसकी हाइट दोस्तों 1722 मीटर है, ठीक है, 1722 मीटर है, ये भी याद रखिएगा। अरावली रेंज पे दोस्तों आपको एक हिल स्टेशन मिलेगा जिसका नाम है माउंट अबू। क्या दोस्तों? माउंट अबू है। और दोस्तों अरावली रेंज पे ही आपको एक मंदिर मिलेगा जिसका नाम है दिलवारा टेम्पल, और दोस्तों ये जैन टेम्पल है। क्या दोस्तों? जैन टेम्पल है, ये भी याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जाता है, ठीक है। चलें आगे, बहुत बढ़िया, यहाँ पे दीप्ति, अंजलि, कृष्णा, वानी, बहुत बढ़िया। अब देखिए दोस्तों राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर है। जयपुर को हम किस नाम से जानते हैं? Pink city. किस नाम से दोस्तों? पिंक सिटी के नाम से जानते हैं। हिमाचल की कैपिटल दोस्तों शिमला, लेकिन दोस्तों ये पहली कैपिटल है। दूसरी कैपिटल क्या है दोस्तों? दूसरी कैपिटल है धर्मशाला। क्या दोस्तों? धर्मशाला है, ये भी याद रखिएगा। उड़ीसा की कैपिटल दोस्तों भुवनेश्वर, और उत्तराखंड की दोस्तों कैपिटल क्या हो जाएगी? देहरादून हो जाएगी। ये दोस्तों देहरादून तो पहली कैपिटल हो गई, दूसरी कैपिटल कौन है दोस्तों उत्तराखंड की? फटाफट से बताएंगे, जल्दी से बताइए दोस्तों।
यहाँ पे उत्तराखंड की। वेरी गुड रॉकर्स, बहुत बढ़िया। चलिए तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा गैरसैन। जितने लोग कह रहे हैं दोस्तों गैरसैन, उनका करेक्ट आंसर होगा सेकंड कैपिटल गैरसैन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा दोस्तों, Who among the following historians has written the book entitled The Wonder That Was India? दोस्तों निम्नलिखित इतिहासकारों में से किसने The Wonder That Was India नामक पुस्तक लिखी है? AL भशम ने, अलीसन बैशफोर्ड ने, RC Majumdar ने और सतीश चंद्रा ने लिखी है। जल्दी से बताइए। यहाँ पर ए ऑप्शन कह रहे हैं TD, बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों, यहाँ पर ए ऑप्शन होगा या फिर नहीं होगा? तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर ए ए ए, उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत बढ़िया, ठीक है, करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ए ऑप्शन, AL Bhasin. दोस्तों इनका जन्म कब हुआ था AL Bhasin का? He was born in 1914, 1914 के समय में इनका जन्म हुआ था। अब देखिए दोस्तों बहुत सारे ऐसे सवाल पूछे जाते हैं जो बुक से रिलेटेड है, जैसे कि डिस्कवरी ऑफ इंडिया। क्या दोस्तों डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसकी किताब है दोस्तों? ये चाचा जी की। चाचा कौन? जवाहरलाल नेहरू जी, ठीक है। ग्लिम्स ऑफ वर्ल्ड history, क्या दोस्तों ग्लिम्स ऑफ वर्ल्ड history ये भी पूछा जाता है, तो ये भी इन्हीं की किताब है, ठीक है। My experiment with truth, क्या दोस्तों my experiment with truth पूछी जाती है, तो ये भी किसकी है दोस्तों? ये भी किसकी है? ये दोस्तों चाचा जी की नहीं है, ये दोस्तों पिताजी की है, राष्ट्रपिता जी की है। और वो कौन थे दोस्तों? मोहनदास करमचंद गांधी जी, ठीक है, ये याद रखिएगा। अब देखिए दोस्तों ऐसे और भी सवाल पूछे जाते हैं किताबें आपसे भर भर के, जैसे कि क्या पूछा गया था लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम, ये आपसे पूछा गया था लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम, इस बार पूछा गया था आपके एसएससी एग्जाम में। तो बताइए दोस्तों लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम किसकी किताब है? फटाफट से सभी लोग बताएंगे। लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम, क्या बात है, वेरी गुड। यहाँ पे दोस्तों कृष्णा का करेक्ट है, टीडी, रॉकर, नेहा, रंजू, शिखा, बहुत बढ़िया। दोस्तों नेल्सन मंडेला की, किसकी दोस्तों? नेल्सन मंडेला की ये किताब है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलें अगले सवाल पे। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, bog ecosystem wetland receives water only from. दोस्तों बोग पारिस्थितिकी तंत्र आर्द्र भूमि पानी प्राप्त करता है केवल डैश से, रेन से, स्ट्रीम से, रिवर से या फिर ग्राउंड वाटर से। किससे रिसीव करता है दोस्तों? आशीष कह रहे सर डी होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं करेक्ट आंसर जो लोग डी कह रहे हैं उनका गलत हो जाएगा। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा रेन से। किससे दोस्तों? रेन करेक्ट आंसर होगा, रेन से दोस्तों प्राप्त करता है, वर्षा से। डी नहीं होगा दोस्तों, रेन करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों अगर मैं बात करता हूं वेटलैंड, वेटलैंड जितने भी दोस्तों होते हैं उनको हम रामसर का साइट का दर्जा देते हैं, रामसर साइट का। रामसर दोस्तों क्या है? एक सिटी है। सिटी कहाँ पर है दोस्तों? ईरान में है। कहाँ पे दोस्तों? ईरान में है, ठीक है। वहीं पर दोस्तों 1971 में स्टार्ट हुआ था क्या दोस्तों? जल्दी से बताइए। यहाँ पर 1971 में। और भारत में अब तक दोस्तों कितने रामसर साइट हो गए? जल्दी से सभी लोग बताएंगे अब रामसर साइट कितने हैं भारत में।
यहाँ पे हाँ 2 फरवरी 1971, ठीक है, कुछ लोग 1975 कह रहे हैं। चलिए ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर एक बात बताइए फटाफट से कि भैया कितने 75 75 जितने लोग कह रहे हैं दोस्तों 75 हो चुके हैं दोस्तों रामसर साइट। पहला रामसर साइट दोस्तों कौन सा था भारत में? वो था दोस्तों चिल्का। फर्स्ट दोस्तों अगर हम बात करें चिल्का था। चिल्का कहाँ पर दोस्तों? उड़ीसा में है ना। और सबसे बड़ा अगर हम बात करें दोस्तों Ramsar site, largest Ramsar site दोस्तों जो है भारत में वो है सुंदरबन। क्या दोस्तों? सुंदरबन है। और सबसे छोटा अगर हम बात करें दोस्तों स्मॉलेस्ट कौन सा है दोस्तों रामसर साइट भारत में, तो दोस्तों है रेणुका लेक। क्या दोस्तों? रेणुका लेक। अच्छा देखिए दोस्तों रेणुका लेक कहाँ पर है दोस्तों? हिमाचल प्रदेश में। क्या एक बार यस करेंगे अगर है तो, नहीं है तो आप बताएंगे फटाफट से। चलिए जल्दी से। और दोस्तों जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है फटाफट से लाइक करेंगे और शेयर करेंगे। हम यहाँ पर 168 लोग लाइव हैं, जल्दी जल्दी से करेंगे और देंगे घुमा के, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए दोस्तों ये रहा दोस्तों, which act extended the principle of communal representation for Sikhs, Indian Christians, Anglo Indians and Europeans. दोस्तों किस अधिनियम ने सिखों, भारतीय, यहाँ पे दोस्तों ईसाइयों, आंग्ल भारतीयों और दोस्तों यूरोपीय लोगों के लिए सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की सिद्धांत को बढ़ाया? Government of India act 1858, government of India act 1919 या फिर दोस्तों Indian council act 1909 या इंडियन काउंसिल एक्ट 1961। जल्दी से 1861 कह रहे हैं कुछ लोग, 1909 कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? तो मैं आपको बता दूं जितने लोग यहां पर 1919 कह रहे हैं उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर होगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919, ठीक है। अच्छा दोस्तों हम बात करें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट हमारे लिए दोस्तों इंपॉर्टेंट है सबसे ज्यादा 1935। क्यों दोस्तों? हमने अभी देखा दोस्तों, हमने यहाँ से जुडिशियल सिस्टम लिया है। क्या लिया दोस्तों? जुडिशियल सिस्टम लिया है, ठीक है। और क्या लिया दोस्तों? यूपीएससी, यूपीएससी यहीं से लिया है, ये भी याद रखिएगा, ये पूछा जाता है कि यूपीएससी हमने कहाँ से लिया है। इमरजेंसी, क्या दोस्तों इमरजेंसी हमने कहाँ से लिया है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से लिया है। देखिए दोस्तों जर्मनी मत बोलिएगा, जर्मनी बहुत से लोग बोलते हैं कंफ्यूजन के कारण, क्योंकि जर्मनी से क्या लिया था? Suspension of fundamental right during emergency. और सबसे पहले दोस्तों किसी अगर अनुच्छेद को दोस्तों यहाँ पर हटाया जाता है तो वो दोस्तों 19, क्योंकि देखिए दोस्तों आपको पता है कि भैया सबसे ज्यादा बोलते किसमें, आर्टिकल 19 की वजह से दोस्तों राइट मिल जाता है स्पीच का, बोलने का अधिकार, और बोलने का अधिकार सबसे पहले खत्म करना है सबको कि भैया कोई क्वेश्चन ना कर पाए, तो इसलिए आर्टिकल 19 को हटाया जाता है, ठीक है। चलें अगले क्वेश्चन पे। चलिए बफरिंग, बफरिंग कह रहे हैं दोस्तों, बफरिंग कहाँ हो रहा है? हो रहा है क्या? नो बफर, कोई यस बफर कह रहा है, ऐसे कैसे चलेगा, ठीक है। तो बढ़ते हैं अगले सवाल के लिए। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए, 1 kilowatt hour is known as. दोस्तों यहां पर 1 किलोवाट घंटा किसकी इकाई है? क्या एनर्जी की है, पावर की है, इलेक्ट्रिक चार्ज की है, या दोस्तों इलेक्ट्रिक करंट की है? सभी लोग बताएंगे।
यहाँ पे बताइए दोस्तों करेक्ट आंसर क्या होगा। बी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं रॉकर्स, ओके ठीक है दोस्तों, जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर बी, ठीक है दोस्तों बी कैसे हो सकता है, हाँ ए ऑप्शन जितने लोग कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट आंसर यहाँ पे ए ऑप्शन हो जाएगा, एनर्जी। ठीक है, पावर की यूनिट क्या होती है दोस्तों, वॉट होती है। इलेक्ट्रिक चार्ज की यूनिट दोस्तों कूलम्ब होती है, क्या दोस्तों कूलम्ब होती है। और इलेक्ट्रिक करंट की दोस्तों यूनिट होती है एम्पियर। अब देखिए दोस्तों सवाल पूछा जाता है 1 किलो वाट आवर जो होता है वो दोस्तों कितना यहाँ पर जूल होता है, ये सवाल पूछा जाता है। तो 1 किलो वाट दोस्तों यहाँ पे हो जाता है 3.6 into 10 to the power 6 joule हो जाता है। एक पूछा जाता है दोस्तों एक हॉर्स पावर जो है वो कितना वॉट होता है, ये आपसे सवाल पूछा जाता है। तो दोस्तों एक हॉर्स पावर जो होता है वो 746, कितना दोस्तों 746 वॉट होता है, ये याद रखिएगा। और 1 किलो वाट आवर होता है 3.6 into 10 to the power 6 joule होता है। ठीक है, चलें अगले क्वेश्चन पे। वेरी गुड सेवांग, राहुल, नेहा, गोविंद, ज्योति, अंजलि, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा दोस्तों, molarity will decrease when dash temperature. दोस्तों मोलैरिटी जो है, मोलरता घटेगी जब हम तापमान में क्या करेंगे, बढ़ाएंगे, घटाएंगे, कांस्टेंट रखेंगे या इनमें से कुछ भी नहीं करेंगे। मोलैरिटी में क्या चेंजेस आएगा दोस्तों जब हम टेम्परेचर को बढ़ाएंगे, घटाएंगे या फिर कुछ करेंगे, जल्दी से बताना है सभी को। ठीक है, ठीक है दोस्तों, जितने लोग ए ऑप्शन कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों मोलैरिटी will decrease. Molarity होती क्या दोस्तों, यहाँ पे दोस्तों सॉल्यूट हमारा कितने पर लीटर में है, कितना सॉल्यूट है हमारे पर लीटर ऑफ सॉल्यूशन में, उसको हम कहते हैं दोस्तों मोलैरिटी। और जैसे ही दोस्तों आप तापमान बढ़ाएंगे मोलैरिटी घटना स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, the boundary between India and Pakistan was demarcated by. Bharat और पाकिस्तान के बीच सीमा का यहाँ पे सीमांकन डैश के द्वारा किया गया। Lord Mountbatten, sir Cyril Radcliffe, sir Sandford Cripps या सर पैट्रिक लॉरेंस। यहाँ पे कह रहे सर होना चाहिए, सर क्रिक होने चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है दोस्तों, जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर 2 2 2, उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर 2 यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए दोस्तों, जो इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर शेयर करता है उसको हम लोग रेडक्लिफ बोलते हैं, उससे याद रख सकते हो कि रेडक्लिफ के नाम पर रखा गया था इसका नाम रेडक्लिफ। और हमने कैसे याद किया दोस्तों, रेड मतलब खतरा, खतरा मतलब खतरे की घंटी, और ये होता है दोस्तों हमारे पड़ोसी देश के साथ। ठीक है, कितना दोस्तों बॉर्डर शेयर करता है, 3223 किलोमीटर दोस्तों अप्रोक्सीमेटली बॉर्डर साझा करता है। सिमिलरली दोस्तों अगर हम चाइना के साथ करें, चाइना दोस्तों अगर हम बात करते हैं, ये इसका नाम क्या है, मैकमोहन। क्या दोस्तों मैकमोहन है, ये याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जाता है। बांग्लादेश के साथ दोस्तों सबसे ज्यादा हम सीमा साझा करते हैं, बांग्लादेश के साथ करते हैं 4096 किलोमीटर, और सबसे कम करते हैं दोस्तों अफगानिस्तान के साथ, अफगानिस्तान के साथ करते हैं हम लोग 106 किलोमीटर साझा, और इसी को हम लोग कहते हैं डुरंड बॉर्डर या फिर डुरंड लाइन भी कहा जाता है। ठीक है, चलें आगे। Very good TD, Rahul, Suprabha, Jyoti, Govind, अंजलि। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, the big trunk route runs through. दोस्तों बिग ट्रंक रूट किस पर है? क्या वो मेडिटेरेनियन इंडियन ओशियन पर है, नॉर्थ अटलांटिक ओशियन पे है, साउथ अटलांटिक ओशियन पे है या नॉर्थ पैसिफिक ओशियन पे है? बिग ट्रंक रूट कहां पर है? जल्दी से बताएंगे, कंफ्यूज नहीं होना है, आंसर करना है जल्दी जल्दी से, ठीक है। तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर 2 2 2, उनका यहाँ पे भैया करेक्ट आंसर हो जाएगा नॉर्थ अटलांटिक ओशियन। देखिए दोस्तों हमारे दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा ओशियन जो है, लार्जेस्ट हमने बात की थी कौन सा दोस्तों, वो है पैसिफिक ओशियन। कौन सा दोस्तों? पैसिफिक ओशियन है, ठीक है। और दोस्तों स्मॉलेस्ट जो है हमने बात की थी वो है कौन सा दोस्तों? Arctic ocean. कौन सा दोस्तों? आर्कटिक ओशियन है। और दोस्तों कौन सा लेटर एस, इंग्लिश के लेटर एस के शेप में है, वो है अटलांटिक ओशियन। कौन सा दोस्तों? अटलांटिक ओशियन है, ये भी याद रखिएगा। अब देखिए दोस्तों ये तो बात कर रहा है बिग ट्रंक रूट की बात कर रहा है। अगर हम दोस्तों यहाँ पे ग्रैंड ट्रंक रोड की बात करेंगे, क्या दोस्तों ग्रैंड ट्रंक रोड की बात करते हैं, तो ये दोस्तों किसके द्वारा बनवाया गया था, सभी लोग बताएंगे जल्दी जल्दी से फटाफट से। भारत में है दोस्तों ग्रैंड ट्रंक रोड, किसने बनवाया था? शेरशाह, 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 ओके। तो शेरशाह सूरी ने बनवाया था, जिसको हम जीटी रोड भी कहते हैं। शेरशाह सूरी ने, किसने दोस्तों? शेरशाह सूरी ने। अच्छा, शेरशाह सूरी दोस्तों कौन सी डायनेस्टी को बिलोंग करता था? सूरी डायनेस्टी को बिलोंग करता था। सूरी डायनेस्टी ने दोस्तों दिल्ली पे कितने साल राज किए? 15 साल तक राज किए थे। कब से कब तक दोस्तों? 1540 से लेके 1555 तक यहाँ पे राज किया था। सूरी का दोस्तों बचपन का नाम क्या था? फरीद खान नाम था। क्या दोस्तों? फरीद खान नाम था। और दोस्तों इसके पुत्र का नाम क्या था? सिकंदर शाह। क्या दोस्तों? सिकंदर शाह सूरी। क्या दोस्तों? सिकंदर शाह सूरी दोस्तों इसके पुत्र का नाम था। सिकंदर शाह लोधी मत बोलिएगा, सिकंदर शाह सूरी इसके पुत्र का नाम था। इसका दोस्तों मसूलियम जो है वो आपको कहां पर देखने को मिलेगा? वो सासाराम में देखने को मिलता है। कहां पर दोस्तों? सासाराम में देखने को मिलता है, ठीक है। चलें आगे। वेरी गुड अभिषेक, ज्योति, राहुल, शिखा, सुप्रभा, बहुत बढ़िया। अगले सवाल बढ़ेंगे दोस्तों, लेकिन उससे पहले फटाफट से शेयर और लाइक करेंगे। बढ़ते हैं अगले सवाल के लिए। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए रहा दोस्तों, the Royal Indian Navy mutiny is also called as the dash mutiny. दोस्तों रॉयल इंडियन नेवी म्यूटिनी जो हुई थी उसको हम और कौन सी म्यूटिनी के नाम से जानते हैं? कोलकाता, बॉम्बे, बैंगलोर और चेन्नई। जल्दी से बताइए दोस्तों किस नाम से, जिसमें दोस्तों जो शिप यूज की गई थी उसको हमने कहा था HMIS तलवार। फटाफट बताएंगे दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। ठीक है, यहाँ पर आ रहा है सर होना चाहिए बॉम्बे, बॉम्बे, बॉम्बे। तो दोस्तों जितने लोग बॉम्बे कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा बॉम्बे म्यूटिनी भी कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, which country has the highest density of railway network? किस देश में रेलवे नेटवर्क का घनत्व सबसे अधिक है? क्या वो ब्राजील में है, कनाडा में है, यूएसए में है या फिर रशिया में है? जल्दी से बताइए दोस्तों सबसे ज्यादा घनत्व कहां पर है? यूएसए कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों, यहाँ पे यूएसए करेक्ट होगा या फिर नहीं होगा?
चलिए दोस्तों जितने लोग यूएसए यूएसए कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा यूएसए। अब देखिए दोस्तों सवाल उठता है कि भारत में रेलवे कब स्टार्ट हुई, तो भारत में दोस्तों रेलवे स्टार्ट हुई थी 1853 में। कब दोस्तों? 1853 में। किसके समय में दोस्तों? डलहौजी के समय में। किसके समय में? डलहौजी के समय में। इसलिए दोस्तों इनको फादर ऑफ रेलवे भी कहा जाता है। क्या कहते हैं दोस्तों? फादर ऑफ रेलवे भी कहा जाता है। दोस्तों पहली रेल जो थी वो कहां से कहां तक चली थी? बॉम्बे टू थाने चली थी। कहां से दोस्तों? बॉम्बे टू थाने चली थी। कितना किलोमीटर दोस्तों कवर किया था? तो दोस्तों यहाँ पे 34 किलोमीटर। कितना दोस्तों? 34 किलोमीटर। कितना समय लगा था? 1 घंटे दोस्तों 15 मिनट कवर करने में लग गए थे। इसमें दोस्तों कितने कैरेज थे? 14 कैरेजेस थे, ठीक है। और कितने पैसेंजर थे? 400 पैसेंजर दोस्तों इसमें बैठे हुए थे, ये याद रखिएगा, ठीक है। इसमें दोस्तों 3 इंजन थे, ठीक है, 3 इंजन थे। कौन कौन से थे दोस्तों? साहिब सिंध और कौन सा था दोस्तों? जल्दी से बताइए। एक और दोस्तों यहाँ पर इंजन था साहिब सिंध, और कौन सा इंजन था फटाफट से बताएंगे, वो भी एस से था। जल्दी से बताना है सभी लोगों को, ठीक है। वेरी गुड, यहाँ पे राहुल, वानी, नेहा, चलिए सुल्तान साहिब सिंध, बहुत बढ़िया दोस्तों, सुल्तान यहाँ पर एक नाम हो जाएगा। ये दोस्तों हमने जब यहाँ पे याद किया था तो हमने याद किया था इस तरीके से भैया कि मूवी के ऊपर हमने याद की थी, सुल्तान मूवी के ऊपर, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे 3 तरह के गेज होते हैं। आपसे पूछा जाता है कितने तरह के गेज होते हैं, तो 3 तरह के गेज होते हैं। एक तो दोस्तों होता है यहाँ पर नैरो, क्या दोस्तों नैरो, दूसरा होता है दोस्तों मीटर, क्या होता है दोस्तों मीटर, और तीसरा होता है ब्रॉड गेज, क्या दोस्तों ब्रॉड गेज, ठीक है। नैरो कितना होता है? 0.676 मीटर, मीटर होता है 1 मीटर, और ब्रॉड होता है 1.676 मीटर, ठीक है। ये सवाल आपसे पूछा जा सकता है। आगे बढ़ें, very good Neha, Azaz, Pikachu, rocker, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए, NABARD was set up in the year dash. दोस्तों नाबार्ड जो है उसकी स्थापना किस वर्ष में हुई थी? 1980, 81, 82 और 83 में। जल्दी से बताइए। 82 कह रहे हैं यहाँ पे शिखा, टीडी कह रहे हैं सर सी ऑप्शन होना चाहिए, ओके सी ऑप्शन। तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर सी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? यहाँ पे सी ऑप्शन हो जाएगा 1982 में। अब दोस्तों ये पूछा जाता है कि कौन से पंचवर्षीय योजना में हुआ था, तो दोस्तों ये हुआ था 6th 5 year plan में। किसमें दोस्तों? 6th 5 year plan में, ये याद रखेंगे, ठीक है, छठवें पंचवर्षीय योजना में। बहुत बढ़िया, छठवें। अब दोस्तों पूछा जाता है पंचवर्षीय योजना जो है वो कहां से ली गई है? वो यूएसएसआर से ली गई है। अब तक दोस्तों कितने पंचवर्षीय योजना हो चुके हैं? 12। इसका मतलब है कभी ना कभी शुरुआत हुई होगी। यस, पहला पंचवर्षीय योजना जो था वो दोस्तों कब से कब था? 1951 से लेकर 1956 तक था। और दोस्तों यही सवाल पूछा गया था इस बार एग्जाम में कि हैरड डोमर मॉडल पे कौन सा दोस्तों पंचवर्षीय योजना है, ठीक है। तो हैरड डोमर मॉडल पे पहला पंचवर्षीय योजना। दूसरा पंचवर्षीय योजना दोस्तों किस मॉडल पर है? वो है दोस्तों पीसी महलनोबिस पे। किस पे दोस्तों? पीसी महलनोबिस मॉडल पर है, ठीक है। तीसरा अगर पंचवर्षीय योजना की बात करें वो किस पे दोस्तों? गड़गिल मॉडल पे है, या फिर मैं यूं कहूं गड़गिल योजना कहा जाता है।
अब दोस्तों पूछा जाता है कि गरीबी हटाओ, गरीबी दोस्तों कब ये मांग की गई थी? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं फोर्थ और फिफ्थ दोनों में दोस्तों गरीबी हटाओ को दोस्तों यहाँ पे टारगेट किया गया था, ठीक है, गरीबी हटाओ को यहाँ पे बात की गई थी। छठवें पंचवर्षीय योजना में दोस्तों कौन सा पंचवर्षीय योजना जो सिर्फ 4 साल का था? तो दोस्तों वो फिफ्थ पंचवर्षीय योजना जो था, पंचवर्षीय योजना वो दोस्तों सिर्फ 4 साल का था, ये याद रखिएगा। रोलिंग प्लान दोस्तों पूछा जाता है, ठीक है भैया। रोलिंग प्लान दोस्तों कौन सा था? 1978, 1978, 1979, ये भी याद रखिएगा, ये भी सवाल पूछा जाता है। किस पंचवर्षीय योजना में दोस्तों यहाँ पर पंचायती राज लाई गई थी? तो सेकंड 5 ईयर प्लान में। किसमें दोस्तों? सेकंड 5 ईयर प्लान में दोस्तों पंचायती सिस्टम लाई गई थी, क्योंकि आपको पता है दोस्तों पंचायती राज कब एक्सेप्ट हुआ था? 1959 में हुआ था, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलें आगे। बहुत बढ़िया रॉकर, अंजलि, राहुल, अभिषेक, वानी, गोविंद। अगले सवाल के लिए बढ़ेंगे। वेरी गुड आजाद। अगला सवाल आपके लिए आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों, the entire northern plain of India are made up of which type of soil. Bharat का संपूर्ण उत्तरी मैदान जो है वो किस प्रकार की मिट्टी से बना है? Alluvial soil, black soil, laterite soil और एरिड सॉइल। किससे बना है दोस्तों? ए ऑप्शन, ए ऑप्शन। तो दोस्तों जितने लोग ए ऑप्शन कह रहे हैं यहाँ पर एनसीसी, नेहा, शिखा, गोविंद, बहुत बढ़िया दोस्तों। अगर मैं बात करूं दोस्तों एलुवियल सबसे ज्यादा, जिसको हम जलोढ़ मिट्टी कहते हैं। सबसे पहले दोस्तों मिट्टी के अध्ययन को क्या कहते हैं? पेडोलॉजी। ये याद रखिएगा, ये सवाल ऑलरेडी पूछा जा चुका है एग्जाम में। पेडोलॉजी कहा जाता है किसको? सॉइल के अध्ययन को, ठीक है, या फिर मैं यूं कहूं मृदा के अध्ययन को। सबसे ज्यादा भारत में दोस्तों कौन सी मिट्टी होती है? एलुवियल मिट्टी होती है। ये आपको दोस्तों नॉर्थ इंडिया में देखने को मिलेगा, ठीक है। नॉर्थ इंडिया में गंगा दोस्तों बेसिन जो है ना, वहां पे आपको एलुवियल देखने को मिलेगा। जो दोस्तों न्यू होता है एलुवियल, ठीक है, उसको हम कहते हैं दोस्तों खद्दर। क्या कहते हैं दोस्तों? खद्दर। ये भी सवाल पूछा जा चुका है और ये सबसे ज्यादा फर्टाइल होता है। क्या होता है दोस्तों? फर्टाइल होता है। जो ओल्ड एलुवियल होता है दोस्तों उसको हम कहते हैं भंगर। क्या कहते हैं दोस्तों? भंगर कहते हैं। ब्लैक सॉइल को दोस्तों क्या कहा जाता है? रेगुर। क्या कहते हैं दोस्तों? रेगुर। लेकिन दोस्तों अब एग्जाम में रेगुर नहीं देके वो क्या देते हैं? सेल्फ प्लोड मिट्टी। क्या दोस्तों? सेल्फ प्लोड क्या कहते हैं? सॉइल कहते हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है। लेटराइट सॉइल की बात करूं दोस्तों, ये सबसे बेकार सॉइल होती है क्योंकि इसमें फर्टिलाइजर की सबसे ज्यादा जरूरत पड़ती है। किसकी दोस्तों? फर्टिलाइजर की। लेकिन इसमें केशू नट, क्या दोस्तों? केशू नट बहुत अच्छे से होता है, कॉफी वगैरह भी होता है। ये आपको दोस्तों आंध्र प्रदेश, कहाँ दोस्तों? आंध्र प्रदेश, कर्नाटका वाले एरिया में देखने को मिलती है ये मिट्टी। ब्लैक सॉइल दोस्तों आपको कहाँ पे देखने को मिलती है? ये आपको मिलेगी दोस्तों महाराष्ट्र, ठीक है, एमपी, गुजरात वाला एरिया और दक्कन वाला, ठीक है। एलुवियल दोस्तों आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा? यूपी, उत्तराखंड, झारखंड, बिहार, ये वाले एरिया में देखने को मिलेगा एलुवियल मिट्टी। एरिड सॉइल दोस्तों अगर हम बात करें, ये कहाँ पे देखने को मिलेगा? राजस्थान में। कहाँ पे दोस्तों? राजस्थान में। शुष्क मिट्टी जिसको हम कहते हैं, रेगिस्तान वाला एरिया जो है वहां पर ये आपको देखने को मिलती है, ठीक है। चलें आगे। Very good Rahul, Govind, rocker, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए, लेकिन उससे पहले फटाफट से क्या करेंगे, एक बार शेयर करेंगे और लाइक करेंगे। अगला क्वेश्चन आपके लिए दोस्तों ये रहा। दोस्तों saffron colour in our national flag represent, दोस्तों हमारे राष्ट्रीय ध्वज में केसरिया रंग डैश का प्रतिनिधित्व करता है। Strength and courage, truth and courage, fertility and growth and strength and truth. जल्दी से बताइए। ए ऑप्शन के साथ जा रहे हैं लर्निंग, ओके। नेहा कह रहे हैं सर ए ऑप्शन होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है दोस्तों, जितने लोग ए ए कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ए ऑप्शन। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे सवाल आता है कि 1921 में ही दोस्तों, वैसे तो हमारा फ्लैग जो है दोस्तों बहुत बार चेंज हुआ, 1921 में दोस्तों पिंगली वेंकैया ने यहाँ पे डिजाइन किया था। किसने दोस्तों? पिंगली वेंकैया ने किया था। ये भी पूछा जाता है कि भैया किसने डिजाइन किया था, पिंगली वेंकैया ने। दोस्तों इसकी दोस्तों रेशियो पूछी जाती है लेंथ is to यहाँ पे ब्रेड्थ, लेकिन दोस्तों आपके एग्जाम में मैंने आपको बताया था क्या पूछा गया था, ब्रेड्थ इंटू लेंथ। सबने याद करके गए थे 3:2, वहां पे 2:3 पूछ लिया गया था, तो लगा के आए थे 3:2, तो गलत हो गया दोस्तों। यहाँ पे रेशियो लोगों ने चेक नहीं किया कि क्या पूछा था, लोगों ने लगा के ये आए, गलत हो गया, घर पर आके पता चला अरे बाप रे एक तो नेगेटिव मार्क हो गया। तो ऐसी गलती नहीं करना है हमें, ठीक है, ये याद रखें। अच्छा दोस्तों फ्लैग जो है वो एक्सेप्ट कब हुआ था दोस्तों, फ्लैग एक्सेप्ट कब किया गया था, अडॉप्ट कब किया गया था, फटाफट से सभी लोग बताएंगे। पीडीएफ कहां पे मिलेगी? तो वैष्णवी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। टेलीग्राम पे आप कैसे जुड़ेंगे, सिर्फ आपको क्या करना है, टेलीग्राम पे जाना है, @Gaurav sir GAURAV sir testbook डाल देना है, आपको एक पब्लिक ग्रुप मिल जाएगा जहां पर दोस्तों 18,000 से ज़्यादा लोग ऑलरेडी वहां पर हैं, वहां से आपको पीडीएफ मिल जाएगी। मैं आपको लिंक भी शेयर कर देता हूं, ठीक है, जस्ट अ मिनट, जिससे आपको भागना दौड़ना ना पड़े, ठीक है। तो ये रही दोस्तों आप लोगों के लिए लिंक, यहाँ से आप लिंक से भी जुड़ सकते हैं, ठीक है। चलिए चलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर जितने लोग कह रहे हैं सर होना चाहिए 22 जुलाई, 22 जुलाई यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा 22 जुलाई 1947, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, rock cut elephant at Dhauli was made during the reign of. दोस्तों धौली में चट्टानों के काटकर बनाया गया दोस्तों यहाँ पे शिलांकित हाथी डैश के शासनकाल के दौरान बनाया गया था। चंद्रगुप्त मौर्य के दौरान, अशोका के दौरान, कनिष्का के दौरान या इनमें से कोई भी नहीं। फटाफट बताएंगे दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। अशोका के दौरान कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है, चलिए दोस्तों जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर अशोका अशोका, उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा अशोका। अच्छा दोस्तों अशोका का दोस्तों कार्यकाल 272 बीसी से लेके दोस्तों कब तक था, 231 तक था, ये भी याद रखिएगा, ये भी पूछा जाता है। दोस्तों अशोका जो थे वो कौन सी डायनेस्टी को बिलोंग करते थे, मौर्यन डायनेस्टी को बिलोंग करते थे। इनके पिता का नाम क्या था दोस्तों, बिंदुसार। क्या दोस्तों, बिंदुसार नाम था, ठीक है। इनके दोस्तों पुत्र के नाम क्या था, महेंद्र नाम था। और इनकी पुत्री का नाम क्या था दोस्तों, संघमित्रा। क्या दोस्तों, संघमित्रा इनकी पुत्री का नाम था। दोस्तों 269 के समय में दोस्तों इनको राजा बनाया गया था। और दोस्तों इसके दोस्तों 8 साल बाद ही इन्होंने लड़ाई दोस्तों यहाँ पे कर ली थी 261 बीसी में कलिंग युद्ध। कौन सी दोस्तों? कलिंग युद्ध कर ली थी। अशोका दोस्तों किसके अनुयायी हो गए थे, किस धर्म के? तो दोस्तों बुद्धिज्म के अनुयायी हो गए थे। और दोस्तों इन्होंने दोस्तों थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल भी किया था। कौन सा दोस्तों? थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल किया था। कब किया था दोस्तों? 250 बीसी में किया था। कहाँ पे? पाटलिपुत्र में। कहाँ पे दोस्तों? पाटलिपुत्र में किया था। ये भी याद रखिएगा, पूछा जाता है। ठीक है, चलें आगे। Very good Sadab, Siddhi, Abhishek, Pikachu, Anjali, Rahul, Ashish, Suprabha, अगला जयदीप, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन दोस्तों, in which year was Wavell's plan introduced? दोस्तों निम्नलिखित में से किस वर्ष में वेवेल की योजना जो है वो शुरू की गई थी? 1942 में, 45 में, 46 में या फिर 47 में की गई थी? जल्दी से बताएंगे दोस्तों। यहाँ पे 45 कुछ लोग कह रहे हैं, कुछ लोग यहाँ पे 44 कह रहे हैं। अच्छा 44 ऑप्शन में नहीं है कह रहे हैं, ठीक है। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है दोस्तों, जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर होना चाहिए भैया ऑप्शन नंबर 222, उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, 1945। अच्छा 1942 में दोस्तों क्या आया था? क्विट इंडिया मूवमेंट, याद था अपन को क्विट इंडिया मूवमेंट, है ना? ठीक है, इसी को हम लोग क्या कहते हैं? अगस्त क्रांति भी कहते हैं। क्या कहते हैं? अगस्त क्रांति भी कहते हैं। ठीक है, 1942 में दोस्तों क्रिप्स मिशन भी आया था, क्रिप्स। ठीक है, अगर मैं बात करूं 1946 में क्या आया था दोस्तों? कैबिनेट मिशन प्लान। क्या दोस्तों? कैबिनेट मिशन प्लान आया था। ठीक है, इसी के तहत दोस्तों आपको पता है कि दोस्तों हमारी क्या बनी थी? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनी थी। और दोस्तों 1947 में क्या आया था? Mountbatten plan. क्या दोस्तों? माउंटबेटन प्लान आया था। ये भी आपको याद रखना है, ये पूछा जाता है। ठीक है, चलें आगे की तरफ। चलिए बहुत बढ़िया, यहाँ पे सभी ने आंसर दे दिया है। अगले सवाल पे बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल दोस्तों आपकी स्क्रीन पर ये रहा। दोस्तों matter around us can exist in three different states, namely solid, liquid and gas. The correct order of their compressibility is. दोस्तों हमारे चारों ओर पदार्थ के तीन भिन्न भिन्न अवस्थाओं नामांतरित ठोस, द्रव और गैस में अस्तित्व हो सकता है। उनकी दोस्तों यहाँ पे संपीड़नता का सही अनुक्रम क्या होगा? Liquid less than gas less than solid, solid less than liquid less than gas, gas less than liquid less than solid, solid less than gas less than liquid. जल्दी से बताइए। बी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं गोविंद, वाणी, रॉकस, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है दोस्तों, जितने लोग यहाँ पर बी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा। वेरी गुड, यहाँ पर बिंदास बॉय, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा सॉलिड। देखिए दोस्तों सॉलिड है ये, इसको दोस्तों हम लोग कंप्रेस नहीं कर सकते, इसकी कंप्रेसिबिलिटी बहुत कम है, कंप्रेस नहीं कर सकते ज़्यादा। लिक्विड इससे भी कम कंप्रेस होगा, और गैस तो दोस्तों आपको पता है गैस को हम जल्दी से कंप्रेस कर सकते हैं। देखिए आप लोग एलपीजी यूज़ करते हो, उसमें क्या है, गैस थी उसको लिक्विफाई में बदल दिया गया है कंप्रेस करके, राइट। तो और दोस्तों सीएनजी क्या है, कंप्रेस नेचुरल गैस है, उसको भी कंप्रेस करके यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 3।
अच्छा दोस्तों अगर मैं बात करूं, ये तो तीन दोस्तों आपको मिलते हैं मैटर, इसके अलावा भी कोई मैटर है क्या दोस्तों? प्लाज्मा वगैरह जल्दी से बताइए। यहाँ पे मुझे लगता है दोस्तों 5 हैं, एक तो प्लाज्मा भी मुझे लग रहा है, और कौन सा लग रहा है? बोर आइंस्टीन। क्या दोस्तों बोर आइंस्टीन, क्या ये भी है क्या दोस्तों? जल्दी से बताएंगे यस और नो। अगर यस है तो आगे बढ़ेंगे, नहीं है तो फिर ठीक है, कोई बात नहीं। ठीक है, यहाँ पे बोस आइंस्टीन, प्लाज्मा, बोस आइंस्टीन, बहुत बढ़िया। चलिए तो फिर अगले सवाल पे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल, लेकिन उससे पहले फटाफट से शेयर करेंगे और लाइक करेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, which of the following is a subject of the state list. दोस्तों निम्नलिखित में से क्या राज्य सूची का विषय है? क्या वो बैंकिंग है, डिफेंस है, पुलिस है और फॉरेस्ट है? जल्दी से बताइए क्या होगा यहाँ पे। यहाँ पे कह रहे हैं सर सी ऑप्शन होना चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है, पुलिस पुलिस पुलिस। तो दोस्तों जितने लोग पुलिस कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। तभी देखिए दोस्तों अभी बीच में कैसा हुआ था, सीबीआई गई थी, ठीक है, छापा मारने कोलकाता में, लेकिन कोलकाता पुलिस ने रोक लिया था। कोलकाता पुलिस ने रोका था क्योंकि वहां पे दोस्तों स्टेट गवर्नमेंट के वो अंतर्गत आती है, ठीक है, तभी तो ये यहाँ पे पुलिस करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, स्टेट दोस्तों स्टेट गवर्नमेंट की सुनेगी ना पुलिस तो, ठीक है भैया, सेंट्रल की थोड़ी सुनेगी, सेंट्रल की तो सीबीआई सुनेगी। अब देखिए दोस्तों कितने लिस्ट होते हैं, यूनियन लिस्ट होता है, स्टेट लिस्ट होता है, कॉन्करेंट लिस्ट होता है। यूनियन में कितने सब्जेक्ट हैं? 100 सब्जेक्ट हैं। स्टेट में कितने दोस्तों? 61 हैं। कॉन्करेंट में दोस्तों 52 हैं। कि कौन से अनुसूची में आते हैं दोस्तों? 7th schedule में आते हैं, ये आपसे पूछा जाता है, ठीक है। हाँ जी बिल्कुल सही यहाँ पर। अब देखिए दोस्तों अगर आप बात करते हैं बहुत अनुसूची कितनी है, पहले दोस्तों अनुसूची कितनी थी? 8 थी, बाद में 12 हो गई। 12 मतलब दोस्तों चमत्कार, चमत्कार नहीं दोस्तों अमेंडमेंट हुए। क्या दोस्तों? अमेंडमेंट हुए। अब देखिए दोस्तों 8 तो पहले से थी, 9वीं आई, 9वीं कौन सी अनुसूची दोस्तों, कौन से संशोधन के तहत आई? पहले संशोधन के तहत, ठीक है, फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट। 9 में क्या दोस्तों? लैंड रिफॉर्म। क्या दोस्तों? लैंड रिफॉर्म है 9वीं अनुसूची में। दोस्तों 10वीं आई, फिर 10वीं में दोस्तों अगर हम बात करें कौन से उससे आई? 52वें संशोधन से दोस्तों, किससे? 52वें संशोधन से आई, ठीक है। इसमें क्या दिया दोस्तों? एंटी डिफेक्शन, ठीक है, एंटी डिफेक्शन लॉ, दल बदल कानून इसमें दिया हुआ है। फिर उसके बाद दोस्तों 11वीं दोस्तों आई अनुसूची, जिस दोस्तों कौन से उससे आई? 73rd constitutional amendment act के तहत आई, जिसमें दोस्तों पंचायती सिस्टम दी गई है, ठीक है, क्या दी है? पंचायती सिस्टम। फिर आई दोस्तों यहाँ पे 12वीं अनुसूची, 12वीं अनुसूची दोस्तों 74वें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के तहत आई थी, जिसमें दोस्तों है म्युनिसिपैलिटी। क्या दोस्तों? म्युनिसिपैलिटी है, ये भी याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जाता है। संशोधन दोस्तों आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होते हैं और अमेंडमेंट भी, सॉरी यहाँ पे आर्टिकल भी इंपॉर्टेंट होते हैं, वो पूछ लिए जाते हैं। अच्छा दोस्तों अगर आपसे पूछेगा अमेंडमेंट कौन से अनुच्छेद में है, अमेंडमेंट दोस्तों अगर हम बात करते हैं तो 368 किसमें दोस्तों? अनुच्छेद 368 में है। अमेंडमेंट कहां से लिया गया है? अफ्रीकन कॉन्स्टिट्यूशन से। कहां से दोस्तों? अफ्रीकन कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। बहुत बढ़िया आजाद, राहुल, पिकाचू, काजल, सदाब, मोहन। अगले सवाल के लिए बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपके, ओ हो दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हमने क्या किए हैं दोस्तों, मिक्स क्वेश्चन किए हैं यहाँ पे SSC CPO के लिए। लेकिन दोस्तों कल से जो आपकी ये क्लास होगी वो दोस्तों 2 बजे होगी, जैसे पहले होती थी, मंडे टू फ्राइडे होगी दोस्तों, 2 से दोस्तों 3:20 PM तक, मतलब 3:20 तक ये क्लास चलेगी, ठीक है। 3:15 3:20 तक आपकी ये क्लास चलेगी, जहां पर हम लोग करेंगे दोस्तों सब्जेक्ट वाइज। क्या करेंगे दोस्तों? Subject wise. आपने बोला था दोस्तों, डिमांड किया था SSC CPO का, तो लीजिए SSC CPO की क्लास आपकी वापस आ गई है। और दोस्तों इस बार सिलेक्शन लेना है, चाहे जो हो जाए, ठीक है, अच्छे से परफॉर्म करेंगे, डिटेल में जाके करेंगे, ठीक है। और दोस्तों ये डेली क्लास होगी, मैंने आपको बता दिया, मंडे टू फ्राइडे 2 बजे कल से होगी, 2 बजे आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे पीडीएफ कहाँ पे मिलेगी आपको? टेलीग्राम पे। टेलीग्राम पे आपको क्या करना है, @Gaurav sir testbook search करना है, वहां पर आपको दोस्तों पब्लिक ग्रुप मिल जाएगा। वहां पे दोस्तों YT class की अपडेट्स मिलते हैं, पीडीएफ मिल जाती है, Quizzes वगैरह हो जाते हैं, डायरेक्ट इंटरेक्शन हो जाता है, पोल्स वगैरह होते हैं। और दोस्तों या फिर आप इसको स्कैन करके भी जुड़ सकते हैं, या फिर डायरेक्टली सर्च करके भी जुड़ सकते हैं गौरव मौर्य सर testbook. और दोस्तों अभी यहाँ पर आपके लिए ऑफर चल रहा है, ठीक है, मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है दोस्तों ऑफर, ठीक है। तो उसको आप कैसे अवेल कर सकते हैं मैं आपको एक बार बता देता हूँ, बहुत से लोग पूछ रहे थे कि कैसे अवेल करना है, ठीक है। तो दोस्तों आपको सिंपली क्या करना है, यूट्यूब पे चले आइएगा। यूट्यूब पे जाने के बाद ना दोस्तों वीडियो पे testbook की सुपर कोचिंग पे चैनल पे जाएंगे तो देखिए यहाँ पे अगर मैं चलता हूँ, ठीक है, जैसे ही आप यहाँ पे दोस्तों testbook सुपर कोचिंग पे जाएंगे, आपकी देखिए लाइव क्लास चल रही है। यहाँ पे लाइव क्लास पे जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पे, तो दोस्तों नीचे की तरफ आना है। कहाँ पे दोस्तों? नीचे की तरफ आना है। जिन्होंने लाइक नहीं किया सबसे पहले लाइक करेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद दोस्तों क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए लिंक दी हुई है आपको, जैसे ही आप इसको क्लिक करोगे यहाँ पे लिंक दी हुई है, इसको क्लिक करेंगे। इसको क्लिक करते दोस्तों आपको ये ना डायरेक्ट कर देगा उस पेज पे जहां पर आपको सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगे। अभी देखिए दोस्तों यहाँ पर एसएससी बैंकिंग रेलवे ऑफर चल रहा है, ठीक है, 12 महीने का दोस्तों आपको दिख रहा है 5499, लेकिन दोस्तों इस पर आप ले सकते हैं डिस्काउंट। डिस्काउंट लेने के लिए दोस्तों यहाँ पर अप्लाई कूपन करेंगे। कूपन क्या है दोस्तों? गौरव एम, GAURAVM। जैसे ही आप इसको अप्लाई करोगे दोस्तों यहाँ पर आपको ये डिस्काउंट मिल जाएगा। चलिए अप्लाई करते हैं। देखिए दोस्तों ये यहाँ पर रेट इसका दोस्तों कम हो गया और आप यहाँ पे दोस्तों तैयारी भी कर पाओगे, ठीक है। 12 महीने के पैकेज में आपको एसएससी, रेलवे, बैंकिंग तीनों के तीनों कोर्स आपको यहाँ पर प्रोवाइड किए जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों इस सेशन को फिर यहीं पे करते हैं समाप्त। ये सेशन अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा, ठीक है, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और दोस्तों यहाँ पे बेल आइकन बटन को दबा लीजिएगा, जिससे आपको नोटिफिकेशन अप टू डेट मिलते रहें। तो दोस्तों मिलेंगे अगले सेशन में एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। तो जुड़ना मत भूलिएगा मेरे साथ आज रात को 9 से 10 बजे, जहां पर हम करेंगे दोस्तों आईबी के दोस्तों सवाल, आईबी के एग्जाम के लिए दोस्तों उसकी भी आपने डिमांड की थी, तो वो भी दोस्तों हम लोग जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन थे उसके बेसिस पे यहाँ पे सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ाई करते रहिएगा, अपनों का ध्यान रखिएगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।